देश में ऐसे कई मामले सामने आ रहे हैं जिसमें कोरोना संक्रमित होने के बावजूद RTPCR टेस्ट नेगेटिव आ रहे हैं। ऐसे मरीजों के CT Scan होने के बाद कोरोना की पुष्टि हो रही है। इस बारे में एबीपी न्यूज़ संवाददाता प्रफुल्ल श्रीवास्तव ने आईसीएमआर के डॉक्टर समीरण पांडा से बात की। उनके मुताबिक ऐसे केस ज्यादा नहीं हैं।
कोरोना की दूसरी लहर में लगातार केसेस बढ़ के सामने आ रहे हैं और ऐसे भी केस आ रहे हैं जिसमें लोगों की RTPCR रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आ रही है, यानी RTPCR में उनमें इन्फेक्शन नहीं पाया जा रहा है, लेकिन जब चेस्ट का CT Scan हो रहा है तो इन्फेक्शन देखा जा रहा है, पैचेस देखे जा रहे हैं। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर समीर पांडा, जो कि आईसीएमआर से हैं। सर, इस तरह के मरीज़ भी दिख रहे हैं जिनका RTPCR टेस्ट हो रहा है, नेगेटिव आ रही है रिपोर्ट, लेकिन जब चेस्ट का CT Scan होता है तो उनमें पैचेस और इस तरह की गंभीर संक्रमण दिख रहा है, क्या कहेंगे सर?
देखिए, ये जो Covid19 जब फर्स्ट वेव में आ, पता चला दुनिया को, तो उसी टाइम जो इन्वेस्टिगेशंस या टेस्ट किट्स निकल के आया था, उसी टाइम पे भी ये पता चला कि कुछ-कुछ मरीज ऐसे हो सकते हैं कि जिन लोगों में RTPCR करते हुए भी आपको इन्फेक्शन या वायरस का प्रेजेंस नहीं मिलेगा, लेकिन जो क्लिनिकल सिम्टम्स, लक्षण जो होते हैं वो देख के आप एक क्लिनिकल सस्पिशन जिसको हम कहते हैं वो आप लगा सकते हैं कि शायद ये सार्स कोव टू का वजह से जो चेस्ट एक्सरे में चेंजेस, वो changes are due to the SARS CoV two infection. लेकिन ये बहुत सारे मरीज को ऐसे हो रहा है, ये गलत है। तो एक दो केस ऐसे अभी भी जो सामने आ रहा है वो सेकेंड वेव का टाइम, इसे घबराने का कोई ज़रूरत नहीं है। मैं ये कहना चाहूँगा कोई भी टेस्ट हो उसका एक सेंसिटिविटी रहता है, और सेंसिटिविटी मतलब वो पकड़ लेंगे जिस कारण ये बीमारी हो रहा है या लक्षण लेके कोई आदमी सामने आया उसको पकड़ लेंगे। ये कभी 100% होता ही नहीं है, लेकिन ज़्यादातर मरीज़ जो हैं वो अभी भी RTPCR टेस्ट में पॉजिटिव निकल के आ रहा है। तो इसीलिए मैं ये कहना चाहूँगा कि घबराने का कोई ज़रूरत नहीं है। RTPCR test is the test with very high sensitivity and very high specificity.
लेकिन इसलिए ये सवाल उठ रहा है क्योंकि बहुत सारे अभी ऐसे हमने पेशेंट देखे हैं जिनको ऐसा हुआ है, तो लोगों को क्या करना चाहिए अगर लक्षण है और RTPCR नेगेटिव आता है तो क्या सलाह देंगे आप लोग और किस तरह का प्रोटोकॉल होना चाहिए, क्लिनिकल प्रोटोकॉल?
मेरा सलाह दो ही है। एक, आपका कुछ लक्षण दिखाई दे रहा है, मान लीजिए बुखार या खांसी या सांस का तकलीफ, सांस फूल रहा है या जो भी हो, आप तुरंत चले जाइए और डॉक्टर से सलाह लीजिए।
लेकिन वो जो बीमारी है और बीमारी को इलाज जो करना है, खुद को नहीं करना है, खुद को डिसाइड नहीं करना है और डॉक्टर के पास जाना है जो आपको इलाज करते हैं और सलाह लेना है। लेकिन हमारा हाथ पे जो है वो हमें करना चाहिए और वो क्या है? वो है मास्क लगाना, हाथ साफ सुथरा रखना। क्यों कि वो नया जो आप बोल रहे हैं म्यूटेंट हो या पुराना हो, वो फैलता है एक ही तरीका से। तो हम क्यों सावधानी ना बरतना चाहिए जो वो ना करें, तो वो पालन हमें करना चाहिए।
तो कोरोना से बचने के लिए आपको क्या करना है? लगातार हाथ धोते रहना है, मास्क पहनना है और सामाजिक दूरी का ख्याल रखना है, क्योंकि यही वो तीन नियम हैं जो आपको कोरोना से बचा सकते हैं और किसी भी बीमारी का सबसे बड़ा इलाज उससे बचाव ही है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।